Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे class eighth chapter number sixteen rotational symmetry. ये आपकी डीएवी की बुक है, उसमें आपका लास्ट चैप्टर है सिक्सटीन Rotational Symmetry. इसकी वर्कशीट्स और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन हम कर चुके हैं। अब हम करेंगे Brain Teasers. Brain teaser में question number one capital A, इसमें दो पार्ट होते हैं, कैपिटल ए एंड बी। अब यहाँ एमसीक्यूज हैं। हाउ डज द शेप, आपको दिया हुआ है एक स्क्वायर बॉक्स दिया हुआ है और यहाँ पर एक ऐसे डार्क डॉट किया हुआ है, look like after it rotates 180 degree. ठीक है, तो मैं यहाँ देखो, मैंने यहाँ पर जैसे यहाँ पर है ना पेपर, इसी जैसा मैंने यहाँ पर किया है। जब वो कहता है कि आप इसको रोटेट करो, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर इसको भी <clears throat> ये इसकी पोजीशन है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज आप कैसे भी रोटेट करो उससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, यहाँ पर हमने इसको फिक्स कर लिया। अगर आप ऐसे रोटेट करोगे तो ये इसकी होगी 90 डिग्री पोजीशन। एक बार और चेंज करो, ये होगी इसकी 180 डिग्री पोजीशन। ठीक है, चाहो तो मैं आपको इसको दोबारा से दिखा देती हूँ। ठीक है, यहाँ थोड़ा इधर कर लेते हैं। ये एक बार अगर आप इस स्क्वायर बॉक्स को एक बार घुमाते हो ये होता है 90 डिग्री, एक बार और घुमाते हो ये आपका होता है 180 डिग्री। तो इस जैसा आपका ये सेकंड बॉक्स है, तो यहाँ पर आपकी सेकंड ऑप्शन आंसर बन जाएगी। नेक्स्ट है हमारे पास letter I has rotational symmetry of order. Letter I में आपकी कितनी ऑर्डर ऑफ Rotational Symmetry होती है, तो मैं आपको यहाँ बताऊँ, मैं आपको लेटर ही दिखा देती हूँ। तो ये रहा आपका लेटर आई। ठीक है, ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, यहाँ पर हम ले लेते हैं इस तरीके से। ठीक है, ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है क्योंकि आपको यहाँ पर डॉट लगा हुआ है। अब मैं इसको रोटेट करती हूँ, ये इसकी 90 डिग्री पोजीशन है, ये इसकी 180। तो 180 पर भी आपका सेम आई ही नजर आ रहा है। फिर हम थोड़ा और रोटेट करते हैं, ये 270 आई नहीं नजर आ रहा, 360 पे फिर से सेम नजर आता है। तो वन पूरा टर्न होने पर आपका दो बार सेम नजर आता है। Letter I has rotational symmetry of order 2, तो यहाँ पर इसका ऑर्डर कितना आ जाएगा, 2। The angle of rotation of a figure is 360 degree, its order of rotational symmetry. अब मैं आपको यहाँ बताऊं, देखो आप फुल टर्न कितना होता है, जब आप पूरा एक बार घुमा लेते हो तो वो कितना एंगल होता है, 360 डिग्री। आप उसको डिवाइड कर दो जितने डिग्री का एंगल दिया है, कितने डिग्री का एंगल दिया हुआ है, 36 डिग्री का, तो ये आपका क्या आ जाएगा, ऑर्डर ऑफ रोटेशन आ जाएगा। थर्टी सिक्स वन ज़ार थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स वन ज़ार थर्टी सिक्स और एक जीरो यहाँ पर, तो कितना आ जाएगा, 10 ऑर्डर आ जाएगा। तो आपका ये थर्ड ऑप्शन है, तो ऑर्डर ऑफ Rotational Symmetry कितना आ जाएगा, 10। नेक्स्ट है regular pentagon has a rotational symmetry of order. अब आप यहाँ देखो पेंटागन में कितनी साइड्स होती हैं, 5 साइड्स।
फाइव साइड्स होती हैं। अब यहाँ पर इस फिगर के आगे रेगुलर वर्ड दिया है, तो मैंने आपको बताया था अगर किसी के फिगर के आगे रेगुलर वर्ड आ जाता तो जितनी उसमें साइड्स होती हैं उतनी ही Rotational Symmetry होती है। तो फाइव साइड्स हैं तो Rotational Symmetry भी कितनी आ जाएगी, फाइव आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें एमसीक्यूज में आपका लास्ट है यहाँ पर the angle of rotation of the given figure. ये जो आपको फिगर दी गई है आपको इसका एंगल ऑफ रोटेशन बताना है। ठीक है, तो आप यहाँ पर देखो, ये मैंने ऐसे ही पेपर कट किया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर तो ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, मैं यहाँ पर ऐसे डॉट लगा लेती हूँ, यहाँ पर ऐसे। ठीक है, अब हम इसको रोटेट करेंगे। यहाँ पर ये इसका सेंटर ऑफ रोटेशन ले लिया, ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन, ऐसे रोटेट करते ये कितना हो गया नाइन्टी डिग्री, सेम नजर नहीं आ रहा, फिर से घुमाओ, अब सेम नजर आ रहा है। ठीक है, मतलब वन एटी डिग्री पर आपका सेम नजर आ जाता है। ये टू सेवेंटी पोजीशन और ये फाइनली सेम वहीं पर आपका डॉट वहीं पर आ गया। ठीक है, तो आपका कितनी बार पूरा चक्कर कंप्लीट होने में दो बार। आप चाहो तो देखो इसके ऊपर ही फिक्स कर लो। ठीक है, फिक्स कर लो, यहाँ पर आप अपनी पेंसिल से रख लो, फिक्स कर लो यहाँ। ठीक है, ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन, मैंने नाइन्टी डिग्री पे इसको मूव किया, ओवरलैप नहीं कर रहा, वन एटी डिग्री पे किया तो ओवरलैप कर लेता, पूरा छुपा लेता, तो एक बार सेम नजर आया, टू सेवेंटी पे नहीं नजर आता, फिर पूरा चक्कर हो गया, देखो डॉट जहाँ था वहीं आ गया, तो दो बार सेम नजर आता है। तो कितने डिग्री के एंगल पर, ठीक है, यहाँ पर देखो ये ऐसे घुमा नाइन्टी, फिर से घुमा दो वन एटी, तो वन एटी पर सेम नजर आता है। तो आपसे पूछते हैं एंगल ऑफ रोटेशन कितना आएगा, थ्री सिक्सटी, या फिर आप करो थ्री सिक्सटी टोटल होता आपका एंगल, और कितनी बार सेम नजर आया था, तो टू टाइम सेम नजर आया था, आप कैंसिल कर दो तो कितना आ जाएगा एंगल ऑफ रोटेशन वन एटी degree. MCQs हो गए हैं। अब नेक्स्ट हम करते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हमें इनके आंसर देने हैं बी पार्ट में। Name two letter of English alphabet which have no Rotational Symmetry. आपको ऐसे लेटर्स बताने हैं जिनमें आपकी Rotational Symmetry नहीं है। आपको कोई दो बताने हैं, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि मैंने इससे पहले एक वीडियो अपलोड की है, ठीक है, इस, इस वाली वीडियो से पहले ये आपकी, उम, वीडियो फाइव होगी वो, ठीक है, वीडियो फाइव आप चेक करना, वहाँ पर मैंने सभी लेटर्स की, मैं आपको दिखा देती हूँ, ये इस, ये वाली वीडियो उसी का ही ये पेपर है जो मैं यहाँ यूज कर रही हूँ। मैंने हर एक लेटर की लाइन ऑफ सिमेट्री भी बताई है और आपकी Rotational Symmetry भी बताई है। ठीक है, यहाँ पर ये Rotational Symmetry लिखी हुई है कि Rotational Symmetry आती है या नहीं आती है। तो इन्होंने पूछा है name two letter of English alphabet which have no Rotational Symmetry. तो आप यहाँ पर देखो ए में भी रोटेशनल, मैं सभी लिख दूँगी यहाँ पर जिनमें नहीं आई है, तो ए में नहीं आती, बी में भी नहीं होगी, मैं सभी लिख देती हूँ जिनमें आपकी Rotational Symmetry नहीं है। तो मैंने यहाँ लिख दिया है, ये बहुत सारे हैं क्योंकि आपकी जो Rotational Symmetry वो कुछ ही लेटर्स की होती है। एच, आई, ओ और एक्स, इनमें तो आपकी क्या होती है, लाइन और रोटेशनल दोनों होती हैं। ठीक है, मैंने आपको ये वीडियो इससे पहले करवाई है, आप उस पूरी वीडियो को देख लेना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। ठीक है, अब इन्होंने बोला है <clears throat> find the angle and order of मैं किसी एक लेटर की आपको दिखा देती हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए, मतलब आपको ऐसा भी ना लगे कि क्वेश्चन नहीं करवाया। तो मैं आपको ये बता देती हूँ कि हम कब बोलते हैं कि किस लेटर में आपकी Rotational Symmetry नहीं है, हम ऐसा कब बोलते हैं। यहाँ देखो, जब मैंने लेटर ए है, मैंने इसको रोटेट किया, ये 90 डिग्री, अभी ए नजर नहीं आ रहा, ये 180 डिग्री, अभी भी ए नजर नहीं आ रहा, ये 270 और ये फाइनली 360। तो वन फुल टर्न होने के बाद वो आपका सेम नजर आता है। अगर एक चक्कर पूरा कंप्लीट होने के बीच में, अभी तक एक बीच में एक बार भी नहीं नजर आया था ना, तो अगर ए बीच में एक बार भी सेम नजर ना आए ना, मतलब 360 से कम एंगल पर अगर सेम नजर नहीं आता तो हम बोलते हैं कि वहां पर Rotational Symmetry नहीं है। तो इन सब लेटर्स में Rotational Symmetry नहीं है। Find the angle and order of Rotational Symmetry of the given figure. ये जो आपको फिगर दी गई है, यहाँ मैंने पेपर से ऐसे इसको कट कर रखा है, तो अब आप यहाँ देखें, मैंने यहाँ पर इस यहाँ राइट कॉर्नर पर ऐसे डॉट लगा दिया कि ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है। ठीक है, आपको देखना है कि ये जब आप इसको रोटेट करोगे तो आपका कितनी बार आपको सेम नजर आएगा। ठीक है, हम इसको रोटेट करते हैं, ये 90 डिग्री पर सेम नजर नहीं आया, ओवरलैप नहीं किया। ठीक है, लेकिन 180 पर आपका ओवरलैप कर लेता है, मतलब 180 डिग्री पर इस 180 डिग्री इसका क्या आ गया, एंगल ऑफ रोटेशन। पहली बार सेम नजर आया, फिर एक बार 90 और मूव किया, मतलब 270 हो गया, अभी तक नहीं नजर आया, 90 और ऐड कर दो, 270 में 90 और ऐड किया, 360, तो 360 के बाद फिर से सेम नजर आया। तो कितनी बार सेम नजर आया, तो यहाँ पर आपका आएगा order of rotation, order of rotation, तो आपका 2 टाइम सेम नजर आता है एक चक्कर कंप्लीट होने से पहले। और angle of rotation, angle of rotation, तो आप देखो आपने 90 90 दो बार चला था, तो मतलब 180 पर आपका सेम नजर आ जाता है। या फिर आप कर सकते हो 360 को जितना ऑर्डर है उससे डिवाइड कर दो 180 डिग्री। नेक्स्ट आपके पास which letter of English alphabets have Rotational Symmetry of order 2, ऐसे कौन से लेटर हैं जिनमें आपका Rotational Symmetry ऑर्डर 2 की है। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखो, ये हमने लिस्ट बनाई हुई है, इसमें से अगर आप देखोगे तो जो एच, इसमें भी 2 ऑर्डर की Rotational Symmetry है, आई इसमें भी 2 ऑर्डर की Rotational Symmetry है, एन में भी 2 ऑर्डर की है, एस में, और उसके बाद एक्स और जेड। मैं लिख देती हूँ और किसी एक लेटर की मैं आपको बता भी दूंगी, तो मैं यहाँ सभी लेटर लिख देती हूँ। विच लेटर्स ऑफ, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा, तो यहाँ पर आपका आएगा H, I, N, S, और इसके अलावा आपके पास है एक्स और यहाँ फिर लास्ट में है जेड। आपकी बुक में दो ही दिए हुए हैं, लेकिन इसमें ये सभी लेटर्स बनेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ कोई एक लेटर लेके, जैसे आपका आई है, आई ले लेते हैं, ठीक है। ये आई की ओरिजिनल पोजीशन है, मैंने यहाँ पर इसको सेंटर ऑफ रोटेशन से फिक्स किया, ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, ठीक है। यहाँ ऊपर डॉट लगा हुआ है, 90 पे मूव करते हैं, आई नहीं नजर आता, ये 180 हो गया, तो 180 पर भी आपका आई नजर आ रहा है, टू, टू सेवेंटी पर नहीं नजर आता, फिर से 360 पर नजर आता, तो दो बार नजर आ गया ना वन फुल टर्न में, तो इसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आ जाता है 2। तो इसी तरीके से ये लेटर्स भी हैं। मैंने आपका डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, इससे पहले जो वीडियो है वीडियो नंबर 5, उसमें मैंने सभी लेटर्स की Rotational Symmetry बताई हुई है, तो ये वहाँ से आप इन सभी लेटर्स की आप चेक कर लेना। Does isosceles triangle exhibit Rotational Symmetry, give reason. ये पूछ रहे हैं कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में Rotational Symmetry होगी या नहीं होगी, आपको उसका रीजन बताना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक ये ट्रायंगल ले ली है, ठीक है, यहाँ पर एक ट्रायंगल ले ली है, एक पेपर ले लेते हैं। आपको क्या करना है, ये जो ट्रायंगल है इसकी साइड्स के साथ साथ आप इसे लाइन लगा लो, मतलब जी, ये जो आपने ट्रायंगल कट की हुई है ना, उसके साथ साथ आप लाइन लगा लेना, ठीक है। तो ये जैसी मैंने ट्रायंगल कट की हुई है वैसी ट्रायंगल हमने ड्रॉ कर ली। तो अब आप यहाँ पर देखो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, क्योंकि ये 5 सेंटीमीटर और ये दोनों 6 सेंटीमीटर है, तो ऐसी ट्रायंगल जिसकी टू साइड्स इक्वल हो वो आइसोसेलेस ट्रायंगल होती है। तो ये दोनों साइड्स आपकी इक्वल है। अब मान लीजिए मैंने यहाँ से इसको फिक्स किया और मैं इसको रोटेट करती हूँ, ठीक है, मैं इसको रोटेट करती हूँ, एक मिनट, मैं इसमें यहाँ ऊपर डॉट लगा देती हूँ जिससे आपको याद रहे कि ऊपर यहाँ पर ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन थी कि आपका डॉट ऊपर आए, ठीक है। हम इसमें फुल टर्न लेते हैं, हम इसको घुमाते गए, देखो ओवरलैप कर ही नहीं रहा, ओवरलैप करेगा तो ही तो मतलब उसी जैसा आएगा ना कि हाँ वैसे उसको ओवरलैप कर रहा है तो मतलब, अ, Rotational Symmetry आएगी, लेकिन ओवरलैप कर ही नहीं रहा। तो आप यहाँ देखो मैं इसको घुमाती गई, एक बार भी ओवरलैप नहीं हुआ, हम वापस उसी जगह पहुँच गए, वापस मतलब पूरा 360 डिग्री का एंगल कंप्लीट हो गया, उसके बाद वो सेम नजर आया, मतलब ओवरलैप किया। तो 360 पर अगर सिर्फ एक 360 से पहले आपका सेम नजर नहीं आया, मतलब ओवरलैप नहीं किया, तो वहाँ पर Rotational Symmetry नहीं है। तो आप यहाँ लिखोगे does isosceles triangle exhibit Rotational Symmetry, तो आप इसमें लिखोगे नो। तो आपसे यहाँ रीजन पूछी गई थी, तो आप रीजन इसमें लिख दोगे, अ, क्योंकि जो आपका ट्रायंगल है, because triangle does not look like same before 360 degree, वो 360 डिग्री के एंगल से पहले आपका वो सेम नजर नहीं आती, तो इस वजह से इसमें Rotational Symmetry नहीं है। Find the angle of rotation and order of rotation in the given figure. ये आपको एक फैन दिया गया है, अब आप यहाँ फैन में देखो आपकी 1 2 एंड 3, 3 फैंस हैं।
तो आप इसमें इसको ऐसा नहीं है कि पेपर से रोटेट करके देखेंगे, आप इसमें सिंपली बता सकते हो। जैसे ट्रायंगल में क्या आता था, ट्रायंगल में थ्री साइड्स थी तो थ्री ऑर्डर ऑफ रोटेशन आया था, तो इसमें थ्री आपके क्या हो गए, थ्री ब्लेड्स हैं इस फैन के, तो इसमें ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आएगा, three. Order of rotation, order of rotation three. अगर इस फैन में चार ब्लेड्स होते तो फोर आता, फाइव ब्लेड्स होते तो फाइव, क्योंकि उनका जो बीच का डिस्टेंस है वो कितना है, इक्वल। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, angle of rotation, angle of rotation आ जाएगा थ्री सिक्सटी को इस थ्री से डिवाइड कर दो तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री। यहाँ पर ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट हम करते हैं question number two. Question number two है, नेम वन फिगर। यहाँ पर देखिए अब आपको सही नजर आ रहा होगा। Name one figure each having rotational symmetry of order four, two, three and six. Also write angle of rotation of each of these figures. अब आपको यहाँ पर बताना है, पहले तो वो फिगर का नेम बताओ जिसमें आपका ऑर्डर ऑफ रोटेशन आपका फोर आया हुआ, उस फिगर का नेम तो आपको पता है स्क्वायर में, ठीक है। तो यहाँ पर देखो स्क्वायर में, ये आपको मैंने पहले करवा दिया है तो इसलिए इसको बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। स्क्वायर में आपका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना होता है, फोर, और उसमें angle of rotation, also write angle of rotation of each of this figure. तो आप ये देखो स्क्वायर में फोर साइड्स होती है ना, आप पहले देखो क्या ये आपकी स्क्वायर में फोर साइड और फोर इक्वल है, तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आता है, फोर। अब आपको इसका एंगल ऑफ रोटेशन भी बताना है तो मैं यहीं पर लिख देती हूँ, तो वो कितना आएगा, थ्री सिक्सटी, यहीं सभी के नीचे ही लिखूंगी, तो थ्री सिक्सटी को आप डिवाइड कर दो फोर से, तो यहाँ कर लिख देना three sixty divided by four ninety degree, तो इसका एंगल ऑफ रोटेशन कितना आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री। नेक्स्ट आपके पास जिसका ऑर्डर टू हो, तो आप यहाँ देखो, यहाँ पर आपकी बुक में आंसर में ओवल शेप दी हुई है। ओवल मतलब होता है आपका ये जो शेप होती है, ठीक है। इसमें भी आपका, आपका ऑर्डर ऑफ रोटेशन टू ही आएगा, लेकिन मैं आपको कहती हूँ कि आप रेक्टेंगल मैंने आपको करवाया था, आपको सेकंड वर्कशीट जब मैं करवा रही थी तो मैंने आपको रेक्टेंगल करवाया था, तो रेक्टेंगल में आपका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना होता है, टू। तो आप यहाँ लिखोगे रेक्टेंगल, सेकंड वर्कशीट में आप ये कर चुके हैं, ठीक है, और उसमें ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आ जाएगा, तो थ्री सिक्सटी को इसमें टू से डिवाइड कर दो, तो यहाँ इसके नीचे लिख रही हूँ थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ जाएगा वन एट्टी डिग्री, ठीक है। ये आपका सेकंड पार्ट का आंसर है। नेक्स्ट है थर्ड, थर्ड जिसमें आपका थ्री हो, तो थ्री ऐसी फिगर बताओ जिसमें थ्री साइड्स हो, तो आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल में होती है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, उसमें आपकी थ्री साइड्स हैं और तीनों इक्वल है, तो इसी वजह से वहां पे ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना होता है? थ्री। तो अब आप यहाँ लिखोगे एंगल ऑफ रोटेशन, तो थ्री सिक्सटी उसको थ्री से डिवाइड कर दो तो आपका आ जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री। नेक्स्ट है सिक्स। अब छह साइड वाला तो हमारे पास क्या होता है? हेक्सागन ही होता है। हेक्सागन लिख दो, हेक्सागन। लेकिन एक ही चीज याद रखो, हेक्सागन लोगे तो उसकी साइड छोटी बड़ी हो सकती है, लेकिन अगर आप एक वर्ड यूज कर देते हो रेगुलर, रेगुलर होने की वजह से उसकी सभी साइड्स इक्वल हो जाएंगी, तो इस वजह से उसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आएगा? सिक्स। और एंगल ऑफ रोटेशन कितना आ जाएगा? एंगल ऑफ रोटेशन आ जाएगा आपका थ्री सिक्सटी। इसको इस ये जितना ऑर्डर है उसे डिवाइड कर दो तो आपका आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। ये हो गया आपका सेकंड क्वेश्चन। मैंने ज़्यादा डीपली नहीं करवाया क्योंकि आप ये सारा पहले वर्कशीट्स में कर चुके हैं। In the word maths which letter shows rotational symmetry of order two. तो आप यहाँ देखिए, अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो देखी हो, अगर आपने वीडियो फाइव देखी है, मैं वहां जो हमने लिस्ट बनाई थी मैं आपको वही दिखा रही हूँ। ठीक है, यहाँ पर देखिए आप, इसमें देखो इन्होंने बोला है मैथ्स लेटर में ऐसा कौन, मैथ्स वर्ड में ऐसा कौन सा लेटर है shows rotational symmetry of order two. तो आप यहाँ से देखिए एम का चेक करो, एम में तो Rotational Symmetry आई ही नहीं थी तो नो लिखा हुआ है। ए में चेक करो, ए में भी Rotational Symmetry नहीं आई, नो लिखा हुआ है। उसके बाद टी में, मैं आपको टी दिखा देती हूँ, ये रहा देखो, टी में आपकी Rotational Symmetry नहीं आई थी, वन टर्न के बाद सेम नजर आया था, तो टी में भी नहीं है। एच का चेक कर लेते हैं, एच, एच में देखो आप, एच में आपकी Rotational Symmetry यस है, मैंने यहाँ लिखा था Rotational Symmetry, ठीक है, तो आपकी Rotational Symmetry आती है और उसका ऑर्डर कितना होता है टू। ठीक है, मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ एच, एच या इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, आप 90 डिग्री इसको रोटेट करोगे तो ये कैसा हो जाएगा, 90 डिग्री पे रोटेट करो ऐसा हो जाएगा, फिर से 90 रोटेट करो तो फिर से आपका एच नजर आने लगेगा, फिर 90 और मतलब 270 पे कैसा नजर आएगा, ऐसा नजर आएगा, और फिर फाइनली ऐसा नजर आएगा। ठीक है, ये मतलब ये तो ओरिजिनल पोजीशन है, 90, 180, 270 और फिर से 360। तो आपका एक यहाँ पर सेम नजर आता है और एक यहाँ पर, तो दो बार सेम नजर आता है, तो कौन सा लेटर है, तो आप यहाँ लिख दोगे लेटर एच। लेटर एच में आपकी सिमेट्री है ऑर्डर टू की। नेक्स्ट है list any two letter of English alphabet which exhibit both line as well as rotational symmetry, जिसमें आपकी लाइन सिमेट्री भी हो और Rotational Symmetry. तो अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो देखी है तो मैंने वहां पर बताया था both line and rotational symmetry, तो एच आई ओ और X, H I O and X, ये आपके लेटर्स हैं जिनमें आपकी लाइन सिमेट्री भी आती है और Rotational Symmetry भी आती है। इन्होंने दो पूछे थे, मैंने सभी बता दिए हैं। तो एच आई ओ और एक्स, इन सब में आपकी, अ, लाइन सिमेट्री और Rotational Symmetry दोनों आती हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल से बता देती हूँ।
जैसे मैंने इनमें से आई लेटर लिया, आई को जब आप यहाँ से ये हॉरिजॉन्टली आपने इसको फोल्ड किया, ये इसको वर्टिकली, तो फोल्ड पूरा पूरा ओवरलैप करता है तो लाइन सिमेट्री आ गई। और इसमें Rotational Symmetry, जब हम इसको रोटेट करते हैं, देखो ये ओरिजिनल पोजीशन, ये 90, ये 180, 180 पर भी आई नजर आ गया ना, तो 180 पर आई नजर आ गया, मतलब 360 पूरा होने से पहले भी सेम नजर आ गया, तो Rotational Symmetry इसमें है। ये 270 यानी फाइनली 360। तो लेटर आई इसी तरह से एक्स, इसी एच, इसी तरह ओ और एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका, इससे पहले वाले वीडियो जरूर देख लेना, बार बार रिपीट करने से कोई फायदा नहीं। वहां पर मैंने हर एक लेटर की दिखाई हुई है, क्योंकि पेपर में आपसे कोई भी लेटर पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है question number 5, find the angle of rotation for each of the following. ये आपको मैंने पेपर से कट किया हुआ है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखें, ये फर्स्ट पार्ट है, यहाँ पर मैंने ऐसी फिगर कट की हुई है, find the angle of rotation, ठीक है। यहाँ पर यहाँ देखें, यहाँ पर मैंने इसको बीच में से फिक्स किया, ये 90 डिग्री पोजीशन ओवरलैप नहीं किया, और ये 180 डिग्री पोजीशन, ठीक है, 180 पर आपका ओवरलैप कर लेता है, 270 पे फिर से नहीं करता, और फिर 90 और रोटेट कर दो, 360 पे फिर से ओवरलैप करता है। तो इसमें आपका एंगल ऑफ रोटेशन मतलब 180 डिग्री पर इसने ओवरलैप कर लिया था, ठीक है। या फिर आप कैसे निकाल सकते हो, टोटल एंगल को 360 को आप डिवाइड कर दो ऑर्डर ऑफ रोटेशन, तो पूरा वन चक्कर कंप्लीट होने में दो बार सेम नजर आया था ना, तो 180 को 2 से डिवाइड कर दो 180 डिग्री। नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट है हमारे पास ये इस तरीके का मैंने यहाँ पर बनाया है, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो, हम इसको रोटेट करेंगे, मैंने यहाँ पर थोड़ा डार्क कर दिया है, यहाँ पर एक डॉट लगा दिया जिससे पता चले कि ओरिजिनल पोजीशन। मैंने इसको बीच में से फिक्स किया, पहली बार इसको घुमाया, मतलब 90 डिग्री पर घुमाया, फिर भी वैसे का वैसे नजर आ रहा है जैसे पहले नजर आ रहा था। एक बार और 90, मतलब 180 पर भी सेम वैसा ही नजर आ रहा है। एक बार फिर से 270 पर भी सेम वही नजर आ रहा है, और 360 पर भी। आप इस, इस ब्लैक डॉट को मत देखना, आप सिर्फ ये देखो कि ये जो बीच वाले ये और 5 डॉट है वो अपनी जगह पर वहीं के वहीं फिक्स रहते हैं। तो यहाँ से बताओ कितना आ जाएगा इसमें, वो पूरा आपका 4 बार सेम नजर आता है फुल टर्न होने में, तो 360 डिवाइडेड बाय 4, तो यहाँ पर आ जाएगा 90 डिग्री, 90 डिग्री। नेक्स्ट है हमारे पास ये जो आपका स्टार बना हुआ है, देखो आप इसको सीधा सा ये भी कर सकते हो, 360 डिवाइडेड बाय 5। आप ना बस ये देख लिया करो कि जो उसके पेटल्स हैं वो कितने हैं, 1 2 3 4 5। तो इसमें 5 ऑर्डर की Rotational Symmetry आएगी, तो 5 से डिवाइड कर दो, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो कितना एंगल आ जाएगा 72 डिग्री, ठीक है। जैसे स्क्वायर में 4 साइड्स होती है तो 4 से, इक्विलेटरल ट्रायंगल में 3 होती है तो 3 से, हेक्सागन में 6 साइड्स है तो 6 से, ठीक है। आप सीधा ऐसे भी निकाल सकते हो। तो यहाँ पर हमारा क्या आएगा 360 डिवाइडेड बाय, अब यहाँ से देखो ये सेम, देखो ये इसका फर्स्ट पेटल, ये सेकंड, ब्लेड मान लो, मान लो ये एक तरीके का फैन है, 1 2 3 4, तो 4 से डिवाइड कर दो तो यहाँ पर आ जाएगा 90 डिग्री।
नेक्स्ट है हमारे पास question number six, last question है ये। Write the order of rotational symmetry of a square and equilateral triangle with the help of rough sketch. Rough sketch की हेल्प से बनाना है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि आपकी बुक में पेज नंबर 293 है ये, पेज नंबर 293, यहाँ पर आपका स्क्वायर का भी दिखाया गया है, ठीक है। देखो ये, ये फर्स्ट पोजीशन है, ओरिजिनल पोजीशन, ठीक है। यहाँ पर ये इन्होंने यहाँ ये ऊपर वाला ये कॉर्नर है, यहाँ पर पी लिखा। जब हम इसको 90 डिग्री रोटेट करते हैं, यहाँ से रोटेट करेंगे तो ये पी उठ के यहाँ पर आ जाएगा, तो ये फर्स्ट पोजीशन है, ठीक है। अब 90 डिग्री और रोटेट करोगे तो पी यहाँ पर पहुँच जाएगा, यहाँ पर आ गया। 90 डिग्री और रोटेट करोगे तो पी यहाँ पर चला जाएगा, मतलब यहाँ पहुँच गया। 90 डिग्री और रोटेट करोगे तो फाइनली वो यहाँ पर। ये इसकी रफ स्केच दिखाया गया है, आप चाहो तो इसको ए बी सी डी लिख के भी इसको कर सकते हैं। मैंने आपको पहले भी करवाया था वर्कशीट नंबर 2 में। तो ये इसके रफ स्केचेस हैं। तो अब आपको यहाँ से बताना है इसमें with the, uh, write the order of rotational symmetry of a square and equilateral triangle with the help of rough sketch. तो ये जो अभी मैंने आपको दिखाया ये रफ स्केच ही है। तो order of rotational symmetry of square, तो स्क्वायर में इसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आएगा, तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ स्क्वायर। स्क्वायर में इसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आएगा, 4, क्योंकि स्क्वायर में 4 इक्वल साइड्स होती है तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आएगा, 4। और इक्विलेटरल ट्रायंगल में, इक्विलेटरल ट्रायंगल में इसमें आएगा 3, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। उसी पेज पर, पेज नंबर 293 पर ही आपको ये रफ स्केच दिखाया हुआ है। यहाँ ये इक्विलेटरल ट्रायंगल इन्होंने बनाई, ऊपर इस पॉइंट को आर ले लिया, ठीक है। इन्होंने 120 डिग्री इसको रोटेट किया तो आर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। फिर से 120 डिग्री, अ, मूव करेंगे तो आर यहाँ चला जाएगा, फिर से 120 डिग्री मूव करेंगे तो आर वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर नजर आ जाएगा। तो ये ओरिजिनल पोजीशन है और ये फाइनल। तो यहाँ से कितनी बार सेम नजर आई है, तो ओरिजिनल है 1 2 3, पूरा 360 डिग्री के टर्न पर 1 2 और 3 बार नजर आता है। तो इसका ऑर्डर कितना आ जाएगा, इसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन आ जाएगा 3। तो हमने यहाँ लिख दिया इक्विलेटरल ट्रायंगल में ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना है, 3। तो यहाँ पर आपकी ब्रेन टीजर कंप्लीट हो गई है। जो होट्स वाले क्वेश्चन है और एनरिचमेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much.